नमस्कार में हुश्वारी बिहारी नियूस में आपका स्वागत है पदो पर नई भरती बिहार के सरकार्य अस्पतालों में मानव संसाधन की कमी को दूर करने के लिए 5,000 पदो पर नई नियूकति का प्रस्ताव तयार कर लिया गया है इनकी नियूकति को लेकर बिहार तकनीकी सेवा चरनायोग बिहार संयुक्त परतियोगिता परिच्छा परस्त को औरुशन सा भेजनी की प्रकरिया अंतिम चरन में है बता दे कि राजु में ततकाल 1,511 सिन्य रेजिडेंट और 1,144 जूनियर रेजिडेंट की नियूकति होगी स्वास्तविभाग के अधिकारियों के अनुसार डॉक्टरों की नियूकति के साथ ही करिब 2,000 पाड़ा मेडिकल कर्मियों की भी स्थाई नियूकति की जायेगी पतना में लेट नाइट तक लगजरी क्रूज पर लेल सकेंगे मज़ा आगामी 1 ऑक्टूबर से बिहार की राज़ानी पतना में लोग देर रात तक लगजरी क्रूज से गंगा नदी में सैर सपाटा कर सकेंगे अभी तक यह सुविधा के वल दीन में ही मिल रही थी लेकिन अब सुबह के 10 बजे से लेकर रात के 9 बजे तक गंगा नदी में क्रूज चलाया जाएगा लगजरी क्रूज को टूरिस्म एसोशेशन ओफ बिहार के द्वारा चलाया जा रहा है क्रूज संचालकों की माने तो क्रूज पटना के महिंतरू घाट से खुलेगी और गंगा नदी में कुल 4 किलोमेंटर तक की सैर कराई जाएगी बिहार में लंपी वारिस को लेकर जारी हुई एडवाईजरी सरकार पशु में फैल रहे तोचार रोग लंपी वारिस को लेकर सतर्क हो गई है पशुपालन में भागने अधिकारियों पशु चिकेट सको को सतर्कता हुआ विशे से साबधानी बरतने की निर्देश दिये हैं संक्रमित गौवनशी और महीश वनशी पशु के इलाज के लिए समनवय स्थापित करते हुए तमाम इंतिजाम सुनश्चित करने की एडवाईजरी भी जारी की गई है जिला पशुबालन पदाधिकारी इंदू शेखर ने पदाधिकारी के साथ वीडियो कॉनफरेंसिंग कर सतर्कता को लेकर विस्तरत जानकारी दी है बिहार में वज़रपात से 6 लोगों की गई जान बिहार के विविन जिलो में बिते दिशय निवार को वज़रपात की चपट में आने से 6 लोगों की जान चली गई है इससे देखते हुए बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने दुख जोताया है उन्होंने कहा कि राजु के 4 जीलो में वज़रपात से 4 लोगों की मृतियों दुखद है IIT पतना चात्रों को मुफ्त में करेगा प्रसिक्षित बिहार Mathematical Society IIT पतना इबं बिहार सिक्षा परियोजना परिस्थ पतना के संयुक्त तत्वाधान में प्रसिक्षन कारिकरम का योजन 8 ओक्टूबर से किया जा रहा है बता दे कि यह परिस्थिक्षन कारिकरम दो चर्णों में आयो जित की जाएगी भारत और नेपाल में सब्तकोसी बांध पर योजना के अध्यन के बाद इस पर आगे कदम बढ़ाने पर सहमती बन गई है। भाद परभावित श्यत्रों पर सहयों को लेकर भी चड़्चा हुई। अध्मिट काड डाउनलोड कर ले। प्रकाश की अच्छी ववस्था रहेगी। इसके साथ गांधी मैदान को समतल करने का अनरदेश दिया गया है ताकि किसी को चलने में परिशानी ना हो। रक्षा की द्रिस्टिकों से गांधी मैदान में से सी टीवी कैमरी लगाया जाएंगे। कुष, तील और जल लेकर पित्री तर्थ से संकल्प करें जो स्ट्रधा पुर्वक करने से पित्रों को त्रिप्त कर देगा। और पित्री आश्रिवाद देने के लिए विवश हो जाएंगे। के एक लाख बीस हजार पद शामिल हैं। पुर्वी चंपारंद, पश्मी चंपारंद, सारंद, सिवान, गोपाल, गंज, लखी सराय, भागलपूर, जमुई और मुंगेर, जिला शामिल है। राश्री अध्यक्ष चुनाओ का नोटिफिकेशन हुआ जारी। इसी दिन से राश्री अध्यक्ष एवं राश्री कारकारणी के सदस्य पद के लिए नामांगन की पड़किरिया शुरू हो जाएगे। अठाई सितंबर को ही शाम पांच बजे वैद पाये गए उमिद्वारों की सुची जारी कर दी जाएगे बतादी कि 10 ओक्टूबर के नई दिली के ताल का टोड़ा स्टेडियम में राश्री परिश्य दिकी बैठक में राश्री अध्यक्ष और राश्री कारकारणी के सदस राश्री पति पारस ने बिहार के मुख्यमति नतिश कुमार सहीद पूरे पक्ष पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि रावल गांधी, ममता बनर जी, अर्विंद केज जिवाज, शरत पावार, वो अनतिश कुमार सहीद बहुत लोग लाइन में हैं ये कभी साथ नहीं ह जीतेंगे उन्होंने असपस्ट कहा है कि 24 में प्रधार मंत्री की वेकेंसी नहीं है, नरिंदर मोदी देश ही ही नहीं, अंतरास्टी अस्तर पर बड़े नेता है, अमेरिका की राश्रपती भी उन से हाथ मिलाकर और गले बिलकर गौर्वानवित महसूस करते हैं पाकिस्तान का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोर कर इतिहास रश्रियों चाहेगा भारत, भारत और ऑस्ट्रिलिया के बीच तीन मैच की टी-20 सिरीज का आखरी और निरनायक मुकावला, आज हैदरावाद के राजिव गांधी इंटरनेशनल स्ट्रियों में खिला जाना है, इस पाकिस्तान के नाम है, अगर आज भारत और ऑस्ट्रिलिया को मात देने में सफलता हासिल करती है, तो वह इतिहास रच देगी, देश्वर में आये 5000 से कम कोरोना के मामले, किंद्रे स्वास मंत्राले दोरा आज हुयानी रविवार को जारी किये गे कोरोना रिपोर्ट के चार 912 नए मामले सामने आया है, वहीं बिहार की बात करें तो, यहां बीते दिन जारी किये गे पिछले 24 घंटे के आकरों के रुसार कोरोना संक्रोन के मामले में कमी हुई है, जिसके बाद राज़बर में कुल 69 कोरोना के नए मरेज मिले हैं, वहीं राजधानी पटना की बात करें तो यहां सबसे अधिक 32 नए मामले सामने आये हैं। आज के सवाल है कि आपके शेत्र में सबसे अच्छा दुर्गा माता का पंडाल कहां लगता है।